नमस्कार दोस्तों, Ghar ki Kheti चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो होने वाली है पिछली वीडियो की एक्सटेंशन, जहां पे हम आपको दिखाने वाले हैं रिजल्ट, जहां पे हमने hand pollination करके कद्दू के प्लांट में से बड़े साइज के कद्दू उगाने की कोशिश करी थी। इस वीडियो में आपको उसकी डिटेल देते हैं। साइड में आप देख रहे होंगे कैसे हमने इसकी पॉलिनेशन करी हुई है। इस पॉलिनेशन के बाद के रिजल्ट्स आपसे दिखाने वाले हैं कि कैसे ये सही में पॉलिनेशन जब हम कर लेते हैं तो कैसे वो कद्दू बड़े कद्दू में ट्रांसफर होता है। ये आपको दिखाते हैं पहले रिजल्ट, फिर करेंगे बात। तो देखिए दोस्तों, ये देखिए कितना बड़ा साइज का कद्दू, ये हमने हैंड पॉलिनेट किया था। जितने भी कद्दू इस प्लांट में लगेंगे उन सभी को हमने hand pollination किया है, यानी कि हमने पहले से ही सोच समझ के उसमें से फ्रूट्स को लिया है। जनरली बेल की सब्जियों में, बेल वर्ग की जितनी भी सब्जियां होती है उसमें इस तरीके से hand pollination से आप गर्मी में बढ़िया तरीके से उत्पादन ले सकते हैं। अगर आपके बेल में किसी तरीके से फ्लावर्स की ड्रॉपिंग हो रही है, किसी भी न्यूट्रिशन वाइज फ्लावर्स फ्रूट में कन्वर्ट नहीं हो पा रहे हैं, इस तरीके से अगर हम hand pollination करते हैं दोस्तों उसके रिजल्ट्स काफ़ी बढ़िया आते हैं। ऑल्दो जब आप कमर्शियल खेती करते हैं तो hand pollination एक काफ़ी कॉस्टली और एक्सपेंसिव इनपुट हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा पैसा लग सकता है अगर आप बड़ी कमर्शियल खेती में hand pollination करवाते हैं तो। इसी के लिए दोस्तों आप एक चीज़ कर सकते हैं कि जब भी आप इस तरीके से कमर्शियल फार्मिंग करें तो बी फार्मिंग को अपने साथ अपनाइए। जो हनी बीज होती हैं वो इसी तरीके की चीज़ें नेचुरली कर रही होती हैं खेतों में। जितना अच्छा पॉलिनेशन दोस्तों उतना अच्छा फ्रूट का रोग प्रतिरोधक क्षमता, यानी कि जितना अच्छा उसका पॉलिनेशन होगा उतना ज़्यादा वो किसी भी कीट किसी भी रोग से बचा रहेगा। तो पहला ये है कद्दू, आइए दूसरा आपको कद्दू दिखाते हैं। ये देखिए साइज देखिए दोस्तों इस कद्दू का। और सबसे मेन बात यह है कि इस कद्दू में किसी तरीके से हम कोई भी डिफॉर्मिटी नोटिस नहीं करेंगे, कहीं से भी ना इसमें पेस्ट अटैक होने वाला है, ना ही इसमें किसी तरीके की कोई भी समस्या आने वाली है। दोस्तों चलिए जानते हैं कि कैसे Kaddu ki kheti, कैसे आप इस तरीके की बेल वर्गीय खेती, लौकी, घिया, कद्दू, इस तरीके से गिलकी, इसमें कैसे आप बढ़िया तरीके से प्रोडक्शन ले सकते हैं। तो ये जो आप हमारा प्लांट देख रहे हैं दोस्तों, देखिए सिर्फ एक बीज से उगा हुआ प्लांट है। एक बीज में इतना बढ़िया देख सकते हैं आप, पूरा कवर कर लिया इसने। तो कद्दू दोस्तों वैसे गर्मी की फसल है, आप जनरली किसी भी एरिया से हो गर्मी में इसकी खेती करी जा सकती है। इसको आपको लगाने का जो समय होना चाहिए दोस्तों वो कहीं ना कहीं मार्च से अप्रैल के बीच में होना चाहिए। अगर आप मार्च अप्रैल के बीच में इसकी अच्छे से इस तरीके से बिजाई कर लेते हैं जहाँ पानी की उत्तम व्यवस्था हो, सूखनी नहीं चाहिए आपकी बेल, तो आपकी बेल भी कुछ इस तरीके से देखिए बढ़िया परफॉर्म करेगी। इसमें नॉर्मल खेती से जो चीज़ हमने हटके करी थी वो दो चीज़ें करी थी। सबसे पहले इसमें हमने करी थी three G five G cutting. चलिए इस वीडियो में आपको बताएंगे थ्री जी फाइव जी कटिंग क्या है। सेकेंड चीज़ जो हमने करी थी वो करा था hand pollination. तो अभी तो दोस्तों कोई हमें मेल फ्लावर तो दिख रहे हैं, फीमेल फ्लावर कोई नहीं दिख रहा। तो इस तरीके से मेल फ्लावर से हमने फीमेल फ्लावर को पॉलिनेट किया था, ताकि जब भी हेल्दी पॉलिनेशन हो रहा होता है और बढ़िया पॉलिनेशन होता है तो इस तरीके से जो फ्रूट्स हैं ये काफ़ी बढ़िया बनते हैं।
तो दोस्तों ये रहा पॉलिनेटेड फ्लावर। ये जो बेल हमारी आप देख रहे हैं दोस्तों, इसको ऑलमोस्ट हो चुके हैं पचास दिन। पचास दिन में इसमें हमने किसी तरीके की कोई भी खाद नहीं लगाई है। गर्मी में दोस्तों अगर आप बेल वर्गीय सब्ज़ी करते हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो खाद उसके लिए होती है वो होती है पानी। अगर आपका इरिगेशन अच्छे से मैनेज है, पानी अच्छे से आप देते हैं, तो किसी तरीके आपको जल्दी किसी खाद या उर्वरक का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखनी है आपको कि जब भी आपकी बेल का जो पौधा है वो समय पे पंद्रह से बीस दिन का हो जाए तो आपको सबसे पहले जो चीज़ करनी है वो ये करनी है कि आपको उसकी एक कटिंग करनी है। कटिंग दोस्तों कैसे करनी है आइए आपको दिखाते हैं। देखिए अगर ये इसका प्लांट है, देखिए कैसे कनेक्शंस पकड़ के चलता है। तो उसको हमें करना ये होता है कि इसको हमें इस तरीके से टॉप से इसके टॉप को काट देना होता है। अब जैसे ही हम इसके टॉप को काटेंगे दोस्तों तो होगा ये कि जितना भी रूट से जो न्यूट्रिशन चढ़ के यहाँ की टिप तक आया था, अब वो टिप के ज़रिए आगे नहीं बढ़ेगा न्यूट्रिशन। होगा ये कि अब इस तरीके से हमने पॉलिनेट ये कर दिया, प्रून कर दिया, तो जो न्यूट्रिशन फ्लो है वो सारा पीछे की बेलों में मिलने लग जाएगा। इन्हीं पीछे की बेलों में दोस्तों कद्दू लग रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसके न्यूट्रिशन को वो हेल्प करेगा, जिसको कहते हैं दोस्तों three G five G cutting. इस कटिंग का नाम three G five G cutting इसलिए क्योंकि इसमें थ्री से फाइव ग्रोथ हमें देखने को मिलती है जब हम प्रूनिंग करते हैं। तो इसके अलावा hand pollination काफ़ी ज़रूरी है दोस्तों, उसके रिजल्ट्स हमने आपसे शेयर करे। इस तरीके से जब भी आपके यहाँ मेल फ्लावर निकले तो अगर इसके साथ फीमेल फ्लावर है तो पॉलिनेशन ज़रूर करिए। इसकी एक लास्ट हैक आपसे कद्दू की शेयर करते हैं दोस्तों कि कद्दू की जो बेल है वो ज़्यादा बड़ी फसल नहीं है, यानी कि लंबे अवधि की फसल नहीं है। ऑलमोस्ट साठ से सत्तर दिन में आपका ये प्लांट आपको बढ़िया हार्वेस्ट करके देने वाला है। तो सिर्फ दो से ढाई महीने का इसका मैनेजमेंट है। जगह का चयन अच्छा कीजिए। इस तरीके से हमने देखिए हमारे ये नेचुरल फार्म के पास लगा रखी है, तो यहाँ पे हमने जहाँ वाटर का आउटलेट हो रहा है घर का, वहीं उसको सेटल कर दिया था। इस तरीके से और इन्फॉर्मेशन लेते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस वीडियो में हमने आपसे शेयर करा कि कैसे हमने hand pollination कर करा था, उसके रिजल्ट्स आपसे शेयर करे हैं। वीडियो में आपने देखा होगा कि कैसे hand pollination करते हैं। इसी के अलावा आपको नेक्स्ट वीडियो में अब दिखाएंगे कैसे कद्दू इसको हम जब हार्वेस्ट करेंगे तब इसका अब साइज़ बढ़ने का समय आ गया दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ हमने हम करते हैं वीडियो को ख़त्म। हमने आपको बताया कि कैसे hand pollination तकनीक को इस्तेमाल कर सकते हैं आप अपने प्लांट्स में बेल वर्गीय। उसके बाद हमने आपको बताया कैसे three G five G cutting करी जाती है प्लांट में। तो इस तरीके से प्लांट मैकेनिज्म काम करता है दोस्तों। आपको इसकी पूरी videos और आगे की जो देखनी है, पुरानी देखनी है, वो चैनल पर डली हुई है, जाकर ज़रूर देखिएगा। आगे की जब हार्वेस्टिंग वीडियो आएगी तब भी आपसे शेयर करी जाएगी। इवन अगर आपके कोई डाउट्स रहें तो वीडियो कमेंट सेक्शन में हमें लिखना ना भूलिएगा, सारे ही डाउट्स को हम नीचे आंसर ज़रूर करेंगे। इवन अगर आप अपने प्लांट्स की कंसल्टेंसी चाहते हैं तो Instagram पे हमें फॉलो कर लीजिए, Ghar ki kheti Hindi हमारा टाइटल है, उसको यूज़र नेम को जाकर फॉलो करिए। वहाँ पे अपने प्लांट्स के आप फोटोज हमको भेजकर डायरेक्टली फ्री कंसल्टेंसी ले सकते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। आने वाली इस तरीके की किसी भी वीडियो से आप कभी भी मिस ना हो।